अगर आप भी अपने पैसे बचाना चाहते हैं तो देखिए, ये मैंने एक पुरानी शर्ट ली है। पुरानी शर्ट आप छोटी या बड़ी कोई भी ले सकते हैं किसी भी साइज़ की, और उसे इस तरीके से बाजू से नीचे हम एक इक्वल शेप में कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम हटा देंगे और उसके बाद हमने इसमें से हम कॉर्नर निकालेंगे। कॉर्नर हमने किस तरीके से निकालने हैं, पहले हम शर्ट को उल्टी कर लेंगे और इस तरीके से करने के बाद हमने इसके चारों कॉर्नरों में हम कट करेंगे। कॉर्नर कट हमने किस तरीके से करना है, आप चाहें टू बाई टू इंच ले लें और इस तरीके से मेजर लेकर के हम इसे कैंची से कट कर देंगे। ये हमने एक साइड कट किया है और इसी तरीके से हम सेकंड साइड कट करेंगे और इसी तरीके से हमने नेक्स्ट की दो साइड भी नीचे के कपड़े को भी इक्वल करते हुए हम इसके नीचे वाले सिरे को भी काट लेंगे इसी तरीके से। अब देखिए हमने किस तरीके से काट करके चारों कॉर्नरों को निकाल लिया है। अब दो कॉर्नर हमारे इस पे सिले हुए हैं, बाकियों को हम सिल के इसमें अटैच करेंगे। वो हम किस तरीके से करेंगे, एक तरफ से हमने सिलाई स्टार्ट करनी है और सिलाई स्टार्ट करने के बाद देखिए कॉर्नरों को भी हम इस तरीके से सिलते हुए जाएंगे। आप चाहें तो ऐसे सिल लीजिए, वरना आप जैसे पर्स में सिलते हैं उस तरीके से भी सिल सकते हैं। मैं सीधे सीधे सिलते हुए ले जा रही हूँ। और इसके लिए हमने एक हैंडल भी तैयार करना है, जो हम इसी कपड़े के बचे हुए कपड़े से ही हम इसकी एक डोरी टाइप की बनाएंगे, पट्टी टाइप की, जिससे हम इसका हैंडल बनाएंगे। और इसे भी हम सिल लेंगे। अच्छी तरह अंदर को मोड़ते हुए हमने इस तरीके से इसे सिल लेना है। और सिलने के बाद जब ये सिल जाए तो इसे हम इसके अंदर डालते हुए इसका एक हैंडल तैयार करेंगे। इस तरीके से इसे हम इक्वल ले लेंगे पहले और उसके बाद इस तरीके से डबल करते हुए अंदर की तरफ इसे इस तरीके से टर्न करेंगे और यहाँ पे हम सीधे से सिलाई इसके ऊपर रख देंगे, जिससे हमारी जो डोरी है वो अंदर से अटैच हो जाए। इस तरीके से हमने सारे इसको सिल लेना है। कॉर्नरों को अच्छी तरह सिलते हुए हमने चारों तरीके चारों तरफ से हम इसमें सिलाई रख लेंगे। अब हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। तो देखिए सिलाई हमने इस तरीके से रख ली है। सिलाई रखने के बाद हम इसके बटनों से इसे ओपन करेंगे, क्योंकि साइडों से हमने चारों तरफ से सिलाई लगा दी है। और इसे ओपन करने के बाद ये कुछ इस तरीके से बनेगा। देखिए एक हमारे थैला टाइप का बन जाएगा और जिसमें हम अपने जो हमारे चप्पल और जूते होते हैं उन्हें हम स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि ऐसे ही रखने में हम हमारी जो चप्पल जूते होते हैं उनमें धूल चले जाती है। और इस तरीके से आप रखेंगे सेफ तो ना इसमें धूल वगैरह कुछ भी नहीं लगेगी और सेफली आप इन्हें कहीं भी स्लिप वगैरह में रख सकते हैं, अलमारी में रख सकते हैं। तो देखिए आप पुरानी चीज़ों से कितने अच्छे ऑर्गेनाइजर बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। दूसरा आइडिया हमारा है, देखिए इस तरीके से दुपट्टे को फोर फोल्ड करना है लंबे में।
पहले एक बार लंबे में करेंगे, फिर इस तरीके से डबल कर देंगे। और इस तरीके से हमने ढाई इंच करीब नीचे को इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करनी है सीधी। इस लाइन को हम सीधी करेंगे और इस तरीके से अपने हैंगर को यहाँ पे हम अटैच करेंगे कि ये हैंग करने में सरल हो। अब यहाँ से छः से साढ़े छः इंच के करीब हमने लाइनों को इस तरीके से खींचना है और खींचने के बाद इन्हें देखिए इस तरीके से सीधी सीधी लाइनें हमने कर लेनी है। अब हमने लाइनें सीधी कर ली हैं। लाइनें सीधी करने के बाद इसमें हम सुई धागे से इसे हम सिलेंगे। आप चाहें तो आप इसमें मशीन भी रख सकते हैं और मशीन से, मशीन रखने के बाद आप इसे हाथ से पक्का कर लेंगे। तो अभी मैं हाथ से कर रही हूँ, बाद में हम इसे मशीन से पक्का करेंगे। इस तरीके से हमने जो भी लाइनें ड्रॉ की हैं, पहली लाइन में हमने हैंगर को हैंग कर लिया है इस तरीके से और सेकंड, थर्ड, फोर्थ, इस तरीके से जितना भी लंबा हमारा दुपट्टे है तो इस तरीके से हम उसे सिल लेंगे। आप चाहें तो आप डायरेक्ट भी मशीन में सिल सकते हैं, मैं पहले कच्चा कर ले रही हूँ। तो इस तरीके से हम इसे सिल देंगे और सिलने के बाद देखिए ये हमने सिल लिया है। आप देख सकते हैं इस तरीके से सिल देंगे इसे इसे हमने प्रॉपरली पक्का करके सिलना है। अब हमने सिलाई कंप्लीट करी है। सिलाई कंप्लीट करने के बाद देखिए इस तरीके से जो हमने गैप बीच में रखा है उसमें हम अपने जो जितने भी जूते चप्पल हैं उन्हें हम इस तरीके से रखेंगे और कहीं पर भी हम इसे हैंग कर सकते हैं। वीडियो पसंद।